मुझा प्रिया आप स्पीकाश स्वागत करते हूं हमारे चैनल प्रिया प्रेया आज है मकरशग्रांथ कोलते हैं कही जगों पर खिचडी और हमारे हमारे आप लगे कि दो दीन पात देखें कि अप लोगों की कामें ज़रूर बताना हमारे हैं कैसे होती है सबसे पहले खिचडी अभी आपने देख लिया हमने सबस्बद ज़ब अफ़ नहां नहां के लिए बाद भाणे के बालपल जित्टा जानते हैं जानते हैं सुजी का लड़ू, इसके बाद तिल वा, अलेडुवः बहुत कुछ लेकर लाई चूड़ा, गट्टा विऴ वत रखता हैं। झाता है जाता है। हम एक मुठ को कि मुस्ट रेचा इव bet रहुशा नहीं हुशे आगे जह काक हुशे है dus when i visit the government कि अभ्जुम्म प्रीजुन के लिए कह दिए झात्यों के मुथ्मेशन के लिए भा टे दो थृ। किचडी चुनने के बाप फिर खिचडी बनती है कि बनाएंगे पिछले साल भी बनायेंगे सबसे पहले चाह पहले के लिए फिर मिलते हैं खिच्डी बनाने के लिए हमें चाहिए आलू, गोभी, मतर, टमाटर और यह है लैसन, मिर्ची और धनिया, पीस के हरा मशाला, तो बिना इसके खिच्डी टेस्टी नहीं लगती है, खास कर खिच्डी वाले दिन की खिच्डी, तो एह हो गया, और इसके बाद चावल और उरत तो इतना सब कुछ चाहिए हमें खिच्डी बनाने में, Believe me अगर आप इस तरीके से खिच्डी बनाएंगे बहुत जादा टेस्टी होने वाली है, तो ज़्यादा बाते ना करते बनाना स्टार्ट करते हैं, तो यहाँ पर की खिच्डी बनाना स्टार्ट करते हैं में खाद चुनी, भाग गया सुभूज़, यहां पर रग दिए कड़ाही, हम कड़ाही में बनाएंगे, कड़ाही के विए बहुत ज्यादा पेस्क्री होती है, तो यहां पर चाचु आ रहा थे, आने लोग क्या रिक्कत है, आज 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 संदे है, इसलिए कुछ ज्यादा ह स्क्रीख दिए दॉरिंगे च stirring पर शुत कर दो चरीरत है, कर दो दो, हमने यहां पर रख दिए हमारी कड़ाही गड़ाए, कड़ाही जैसे ही गड़ाए, इसमें डालेंगे सरश्रु का तेल, इसमें बालेंगे सिर दीजेरा, जीरा थोड़ा सा crush होग । फिसमें हम डालेंगे um 2 लिखकार ही लेंगे 3 लेसने की कर्लीय काटको इसके बाद दालेंगे खुब शारा इसमें ही इसके बाद जैसे ही तड़का मारा हो जआए इसमें हम तो भी डालेंगे और ताकि यह तोड़ा सा आफ यह कलर ब्राउन हो जाए इसके बाद हम आलू डालेंगे तो आपके यहां कैसे बनती है खिषडी गो भी डालना है तो इस तरीके से बनाया फिर गो भी आप छान के भी रख सकते हैं लेकिन मुझे ज्यादा तेल नहीं चाहिए था छान के रखूं तो इसलिए मैंने इस तरीके का बना लिया तो इसके बाद आलू डाल दे आलू थोड़ा सा सॉप्ट हो जाए तो इसमें चावल डाल देना है जो आप धुल के भीगो के चावल रखे थे उसको डाल के अच्छे से भुनना है आपको थोड़ा सा कलर चिंज हो जाए थोड़ा सा कडाही में लगने लगे तो अब जो मैंने यहां पर लहशन, मिर्ची और अद्रक पीस के रखा था धनिया, वो डाल दे रहे हूं, हरा मशाला इसको बोलते हैं, तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, थोड़ी देर पकाएंगे, अब हम इसमें डाल रहे हैं धनिया पाउडर, बाद में जब खिच् रहे हैं, बटर भी आपको अच्छे से भुनना है, और यहां पर आर्ती थी, तो आर्ती मारी काफे जादा हेल्प करा रही थी, तो चलो, अब इसमें टोमाटर डाल दे रहे हैं, हम दो पकी टोमाटर हैं, उसको डाल के, आप चाहें तो जब आप गुवी पका रहे थे ना, प्राइ कर रहे थे, तभी टोमाटर डाल दें, बटोमाटर मैं इस तरीके से डाल दें, ताकि इसको ना खाना हो, बाद में निकाल दे, तो अब यहां पर जब कडाही में नीचे लगने लगे, आपका खिचडी का आपने बनाया है, तो आपको पानी डाल देना इसमें, और पानी खूब शारा डालना है, हम लोगों को पतली खिचडी खाना पसंद है, आप किस तरीके की खिचडी खाना पसंद करते हैं, कमेंड में जरूर बता है, गर्मा गर्म पतली खिचडी हम लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद है, और इस तरीके की खिचडी सच बता रह नमक अपने टस्ट के हिसाब से कम ज्यादा नमक कहना पसंद करते हैं वेसाब कईसे और काफी सारे लोग भूल रहे थे खटाई की रेशिपी शेयर, कि तो मैंने आज और खिचडी की रेसिपी आपको कैसी लगी आपके यहां कैसे बनती है ऐसे बनती है थोड़ा अलक बनती है कॉमेंट में जरूर बताना तो-चलो देखते हैं, खिष्डी पक्डविय है कि नहीं , थोड़ासा सा पक्डविय है बट सो झाल कि थाक देते हैं कि साने टर कर घाले में, चलो वादक फ़ीड गर बेरी मुझाटली झालादय से अच्छे सा माध्यनल मकणिये दूछ दिफ ईस अजरी हो जाये तब तस हम एक साइड में पापड बना लेते हैं तब तर लेते हैं बनाना नहीं है तहीं रिकाल के रखे हिए बस नुमा टाल के सिठ थंड है उसको चलो कर लेते हैं तो तो किष्डी हिमारी अच्छे से पख दें एंप इसमें थोड़ा सा गला मसाल आल कर दें चैनल को सब्सक्राइब ने किया हैं तो सब्सक्राइब कर दें आपको सब्सक्राइब करना पूल जाते हो लाइक करना भूल जाते हो तो मैं इसलिए दिला देर देर मेडियम फ्लेम पर हम पकाएंगे थोड़ी ही देर अभी पती नहीं है धके थोड़ी दिर आने-वाली हों क्यारे हें कर शुरू नियुक्जरी के चार यार- घी पापर्ड, और वह उता टो कि हम खाते नहीं खाते तो कोई नहीं खाता हम Deshalb हैं भब गष्पआधने काथ सकते हैं और थोड़ी सी मिरची पाडано पॉल्स टेस्टी डालना है मिक्स कर के सबको देना है बहुत ही टेस्टी लगती है ऐसे दिशा करें तो आप थोड़ा सा दनिया पत्ता है और और थोड़ी सी मिरची काट के डाल दी जिए तो बहुत टेश्ट आजाता है तो बस इसमें नमक डाल दे रहे हैं वैसे अभी दही हमारे घर में सिर्फ हम और शुभम खाने वाले हैं निहा को दही नहीं पसंद है देव की थोड़ी से दव्यत नहीं ठीक है तो बस चलो हम फडाक से निकाल देते हैं सब के लिए दो पहर क लंच तो यहां पर हम लोग लंच कर रहे हैं अब अलग अलग आवा तहन आपके दूप चम का तहन बहुत ज्याद है आप है तो साम में हम लोग आ गए पलासियो मॉल और ग्रोश्री की कुछ चीज़े लेनी थी तो देखिए मैं प्रतियूश बाबू नीहां शुभम हम पांच लोग हैं तो पांच लोग आए थे चलो चलते हैं देखते हैं क्या कुछ करते हैं यहां पर चेकिंग वगरा होती है फिर सब यहां पर चेंज होता रहता है और मुझे लखनो में इतने सारे मॉल है ना बटतने की वह सुकून इहां पलासियो में ही मिलता है तो उपर से जब हम लोग गए तो हमने देखा कि यहां पर शैंटा चॉक्लेट कैसल बना हुआ था इसके बाद हम लोग आगे आगे क्या कोफी पीने के लिए तो यहां पर बाबु सेंट्विच खा रहा है हम लोग बैठके इंज्वाय कर रहे हैं इसके बाद अब धेर सारी ग्रॉसरी हमने लेली आप देखी सकते हो कितनी ज्यादा ग्रॉसरी ले गई है एक्शली आज से बाबु का इसकोल था तो टिफिन के ल आरती जूट गई मेरी तब यह थोड़ा सा सही नहीं चल रही है तो आरती ने मुझे बताया नहीं और खुद ही जूट गई तो यहां पर शेवहिया बन रही है सबसे पहले कड़ाही में घी डाला इसके बाद स्वहियों को अच्छे से भून लिया भूनके निकाल लिया श चीनी डाल के पकाएंगी बाद में सिवहिया तो घुनके रखी है उसको डाल के फोड़ी दिर पका देंगे इसके बाद इसमें थोड़ा सा अधाल देंगी सैफरन वगरा कलर के लिए बस हो गया सिवहिया उन्होंने बना दिया उनके तरीके से सिवहियों बनके तयार अब यहां पर पनीर की सब्जी बननी थी क्योंकि भाई कामन था मटर पनीर खाने का तो पनीर को छोटे-छोटे टुकडों में काट लिया इसके बाद डीफ राई कर लिया और मैंने सुझा कि आप लुक के साथ सेयर कर दूं क्योंकि उन्होंने रिकॉर्ड करा लिया था भाई से के सुभ़म, से बोलके तो Κाफी ज्यादा है अबड़ ज्चेन के रखक लिए तोड़ाहीमे सचो का तेल जीरा धोड़ा सा हरोग। अब इसके बाद चॉप्ट जो इन्होंने चॉप किया हूए ओनिया इसको डाला इसको थोड़ी देर पकाएंगी कलर चेंज होने तक अब इसमें टमाटर डाल दे रही हैं वैसे हम बनाते तो प्यूरी बना के बनाते बट बहुत ज्यादा रात हो गई थी नव साधे नो बच रहे थे जब आरती ने कुकिंग की हुई थी तो अब थोड़ा सा इसमें नमक ढाल दिया क्योंकि लोग लेट आये थे और आरती और एक जगहां काम करती है ना तो फिर थोड़ा सा लेट वहां से आती हैं इसमें सारे मसाले मिक्स करके इन्होंने लाइक धनिया पावडर हल ठीक नहीं थी तो फिर मैंने मुझे नहीं पता कहसे बनी थी और जब उबलने लगी सबजी तो इसमें उन्होंने पनी डाल दिया इसको ठक के कुछ देर पकाएंगे इसके बाद कशूरी में थी पहली बार मैं ठीक से नाम बोल रही हूं अदर्वाइस मैं कस्तूरी कस्तू क कशूरी करते हूं अब यहां पर जावल बास्मति चावल बनारे पानी रख दे उबलने के लिए उबल गया पानी तो वंधर्ड को कोखने तक चावल इसको छ्raw लेंगी तो वस थोड़ा सा रसा लएक तह भल पकऌएंगे तो इसको छाल लेंगी इनों ہी डाला था अच् अच्छा कशोडी बन रही है तो आलू लिया हुआ है आलू में हरी धनिया धनिया पाउडर फिर नमक डाल के मिक्स किया जब अब इसमें उसम मिक्स करके फिल करके इस तरीके से जैसे कि मैंने बताए मैं कल रात में डिनर नहीं की हूँ तो मुझे आइडिया नहीं था क्या कैसे बनाया था तो मैं वाइस ओवर करते टाइम ही देख रही हूँ तो यहां पर इन्होंने कशोड़ियां तल-तल के निकाल ली और इसके बाद फिर पूरी बनी थी वह एक सैद जो मैंने कसूरी बगर डाल के बनाई थी न उस आर्टे की पूरी यह देखिए बनाई हुई है आर्टी सूजी की पूरी बनाती है बहुत ही टेस्टी बनती है लेकिन कल मैंने उनसे बोला नहीं तो उन्होंने यह वाली पूरी बना दी थी, कोई नहीं दिली दिली पूली भी नहीं खानी शही है तो उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा कैसे लगा वीडियो, कॉमेंट में बताना तो बस यहां पर पोड़ी तल-तल के निकाल ले रही है यह था हमारा आज का वीडियो फ्रेंड्स, यह था हमारा आज का व्लॉग, आज है शोला जन्वरी, दोपार के एक चाली सो रहे व्लॉग साथ दो बचे जाएगा एडिटिंग हो गई है, बस थोड़ा सा वाई शोवर वाकी है, उमीद करती हूँ कि आपको आज का व्लॉग पसंद आया होगा आपकी हमार कशनक्रान की कैशे मनाई गई, कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताए मिलते हैं आपस अपने नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो को लाइक कर देना आप लोग लाइक करना भोल जाते हैं चैनल को सब्सक्राइब ने कियों तो सब्सक्राइब कर लो फिर पिर दे, बाई